कॉंग्रिस के वर्ष में ता एमद पटेल का निधन करी भी एक महिने से थे भी मार एमद पटेल के बेटे ने ट्वीट कर दी जानकारी आज सुबह साड़े तीन बजे लिए आखरी सांस एमद पटेल को एक मेरे पहले हुआ था कोरोना तब से लगतार खराब थी से है एकटर साल के थे एमद पटेल गुर्गरांग के मेदान था अस्पताल में चल रहा था इलाज एमद पटेल के निधन पर पियमोदी ने जताया दुख कहा उन्होंने सालों समाच के लिए काम किया राउल गांदी ने एहमद पठेल के निधन पर जताया दुख कहा कॉंग्रिस के स्थम्ब थे धरोहर थे फ्रांका गांदी ने एहमद पटेल के निधन पर जताया दुख थ्वेट कर कहा वो काफी अनुभवी और जानकार सहकार्मी थे जिन से हमेशा सलाह लेती रहती थी उपराश्पती बेंका यान आईडू ने जताया दुख कहा एहमद पटेल के सभी दलों के निताओं से थे अच्छे सम्मन्द बेस्पी सुप्रीब बायवती ने एहमद पटेल के निधन पर जतायी सम्वेदना कहा उन्होंने भाती राजजीती में छोड़ी गैरी चाप एहमद पटेल के निधन से ग्रेश हैर भरूट शोप में डूबा दिल्ले में बढ़ती सर्दी और पदूशन के बीच कोरोना का कहर जारी 24 गंटे में 109 लोगों की मौट दिल्ले में कोरोना से अब तक 8500 से जादा की जा चुके है जाहन 38000 से जादा सक्रिये केस दिल्ली में पिछले 24 घंटे में 6200 से जादा नए मामले संक्रवित मरीजों के संख्या 5,440,000 के पार तमाम कोशिशों के बावजूद मास्का अस्तमाल नहीं कर रहे हैं लोग अब तक दिल्ली में 5 लाख लोगों का किया जा चुका है चाला कोरोना से बचाव के लिए यूपी सरकार का बड़ा कदम दिल्ली में काम करने वाले गाज़ेबाद के लोगों का शाम को घर लोटते वक्त होगा रांडम कोविट टेस्ट देश में पिछले 24 घंटे में 37,000 से जादा नए मामले 91,77,000 के पार पहुंचा कुल आंकड़ा देश में पिछले 24 घंटे में 480 लोगों की मौत अब तक 1,34,000 लोगों की जा चुकी है जाड़ देश में पिछले 24 घंटे में 42,000 से जादा के रिकावरी अब तक 86,000 से जादा हो चुके है रिकावर महराज में पिछले 24 गंदे में 2,000 से जादा नए मामले 5,288,000 के पार पहुंचा कुलांकरा महामारी के कोरां की बीट आक्षिन में मोधी सरकार राज्यो के मुख्य मंत्री से पी-म ने अलग-अलग मुद्दो पर की चर्चा पहले राउन में सबसे आधा कोरोना प्रवावेत राज्यो के सी-म से पी-म मोधी की बात दूसरे राउन में बागी राज्यो के मुख्याद के साथ माथा पच्ची वोके बंद्रियों की बैटेक में पी-म मोधी ने रखा वैक्सिनेशन का पूरा प्लान बोले हर एक नागरी को मिलेगा ठीका पी-म के साथ बैटेक में ए-सी-म के जुवाल ने उठाया पराली से प्रदूशन का मुद्दा के इंद्रियों से की दखल की बात अलिगढ में साप ताहिक मंगल बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग की जमकर ओरी धजियां बिना मास्क लगाए रिखे लो ठौलपुर में मास्क पर सकती पोलिस ने बिना मास्क लगाए दुपईया वहां चालकों का काटा चाला बदायों में मास्ट नाप लगाने पर महिला इंस्पेक्टर ने विजली विभाग के S.S.O को ठपड मारा थाने में किया बंद विजली विभाग ने काटी विजली सप्लाई COVID-19 के संक्रबन के चलते आयोध्या से जनकपूर नेपाल तक जाने वाली राम बारात रद विश्विहनु परिशद के धर्मियात्रा महासंग करता था आयोजन वो अमें मास्कों लेकर सकती इस्तमाल नहीं करने वानों को सो की जगे देना होगा दो सो का जिर्बान बंगाल के खाड़ी में नीवार चक्रबात की आहट तमिलाडू और पुणुचेरी के तठीय इलाकों में चारी है बरसाद आज तमिलाडू के मलापुराम से टकराएगा नीवार 120 से लेकर 145 किलोमिटर प्रती घंटे हिल्ट हो सकती है हवा की रफ़ता साइक्लों से नेपटने के लिए इंडियारेफ ने की तयारी फिपी किट पहन का रिस्क्यू मिश्ण को अंजाम देंगे जवान अंद्रप्रदेश तमिलाडू अपुर्टुचेरी में तयानात की गई है अंडियारेफ की बाइस टी में तठी ये इलाकों का कराया जा रहा है खाली अज तमिलाडू में चुट्टी का एलान सुबह दस बज़े से चैनाई में ठाप राईगी रेल सेवाएं सरकार ने लोगों से की घर में रहने के अपीन सुशील मोदी का लालू यादव पर बड़ा आरोब जेल से कर रहे हैं सरकार गिराने के साजश सुशील मोदी ने किया ट्वीट रांची से एंडिये विधायकों को आ रहे हैं फोन मंत्री पत देने का लालच सुशील मोदी का दावा जिस नंबर से फोन आया उस पर कॉल करने से खुद लालू यादव ने फोन उठाया सुशील मोदी के आरोप पर आरजेडी प्रवक्ता ने कहा अब मैनेज किये गए जनादेश वाली सरकार को हमेशा रहता है खत्रा अज बिहार विधार जबा के स्पीकर का होना है चुनाव इंडी एक हे में से बीजेबी विधायक विजे कुमार सन्हा और महागर बंदन के तरफ से आरजेडी विधायक अवद बिहारी सिंग पद के लिए मैदान में एडी के शुकंजे में आए टीम से नीता एक मंत्री सही तीन नेताओं को नोटिस एडी ने एक हफ़ते के अंदर तीनों नेताओं से मांगी बैंक अकाउंट के जानकारी मनी लॉंडरिंग आरो बीजेपी महासटेव कैलाश विजेवरगी ने कहा ब्रश्चाचार के आरोप में आधे मंत्री जाएंगे जेल शिफसे नवेधायक प्रताप सरनाइक और उनकी बेटे से आज भी एडी के पुष्टाच कल चार घंटे तक वोईते सवाल दिवा शर्तवा ने कहा एक साल तक महाराश की सथा नहीं मिलने की वज़े से ईडी का गल्रत इस्तमार यूपी में लब जहाद के खलाफ योगी सरकार का बड़ा कदम क्याबिनेट से अध्यादेश पास जल्द बनेगा कानू योगी सरकार के प्रस्तावित कानून में लब जहाद रोकने के लिए सक्त सजा का प्रावधान तस साल तक की हो सकती है कैद धन परिवर्तन करवा का की गई शादी भी हो सकती है रद कानून बनाने वाले राज्जियों में सबसे आगे है उत्तर प्रदेश अकिल भारतिया खाड़ा परिश्वत निकिया अद्यदेश का स्वागत कहा सादू संतों के लिए शुम दे रामदे निर्मान की बीचा योदिया एर्पोर्ट की भी बदली पहचान मरियादपुर्शोतम श्रीराम हवाई एड़ा होगा नया आनाम के अविनित की मंजूरी दिल्ली कुच की तैयारे में पजजाब के किसान हर्याना बॉर्डर था के अद्वांस में पहुंचा है सामान किसानों की दिल्ली कुच को लेकर हर्यान सरकार के फूले हाथ पाओं लोकल नेताओं की धर पकड़ शुरू हर्याना में किसान नेताओं की गिरफतारी से हर काम फतेहबाद में धरना प्रदर शुरू चब पिस समंबर को दिली कूच करेंगे किसान किसी भी हालत से निपटने के लिए हर्याना में पुक्ता बंदुबस अमरिसर में रेल पट्री पर डटे हैं किसान मालगाडी के लिए ट्राक से अठे लेकिन मुसाफिर गाडियों को लेकर नाराज की किसानों के समर्थन में उत्रे ठेका कर्मचारी केंदर सरकार के खिलाफ निकाला प्रटेस्ट मांच हिदरबाद में जोरो पर है नगर निगम चुनाग की तैयारियां ए-ाइ-म-ा-इम नेजों की ताकत दनादन रैलियां कर रहे हैं होगे से पूर्वी मिन्दापुर में वीजेवी महिला मोचा के उंकार रैली महिला सुरक्षा को लेकर वमता सरकार के खिलाफ अलाबोर के वड़िया पहुंचे लोकसबादेक्ष, ओम, बिरला, अखिल भार दिये, पीठा सीन, अधिकारी सम्मेलन मिलेंगे हिस्सा रामपुर में वैत तमंचे के साथ एक युवक का विडियो वाइरल पोलिस ने क्या गिरफतार हाजिपुर में मन्रेगा गोटाली के जाज करने गई टीम के सामने हंगामा बयान दे रहे गाउंवालों के पिताई गोटाली की पोल खुलते देग, भड़के मुख्या के पती और उनके दबंग साथी, जाज अधिकारी मौके से पराई मन्रेगा मस्दूरों के घरजा कर दबंगों ने पीटा, कोट के आदेश बजाट करने आई थी टी बरेली में इई रिक्षा चाला की साड़क पर पीट-पीट कर हत्या, रिक्षे से टकराने पर भड़के दबंग बरेली के नवाब गंज बेतहसील के समविदा करमचारी की गला देद कर हत्या, गन्य की खेट में मिला शब जॉनपूर में बहुचर तेश शराब माफिया पर कारवाई डेड़ करोड से अधिके संपती जब्त यूपी के सोनभदर में कार की कंटेनर से टकर बाल-बाल बचा पूरा परिवार गाज़बाद के कवी नगर में सिस टीवी में दिखा तेन गवा जैसा जानवर वन विभाकु टीम अलोट पर खगड़िया में कोख्याद बदमाश हत्यार के साथ गिरफतार स्टी अपनी की कारवाई समस्तेपुर में औरकेस्ट्रा के दोरान चली गोली से डांसर घायल कामर में कैद वाक कटे से फाइनिंग का विडियो पुलन शेर में ओन्लाइन हुआ निकाह अमारका से डॉक्टर दूले ने दिया कबूल नावा मजार के लुग्याना में एक परिवार के चार सदस्यों के हत्या परिवार के सदस्य ने ही वार्दात को दिया अंचा कानपूर में पिछली विबाकी लापरवाही से दो भाईयों की गई जान गुसाइफ परिजनों ने जीटी रोट पर लगाया जा हर्याना के रिवारी में दिल देलाने वाला हाथसा वर्फक्ष ने दहेश में मांगी 30 लाख तो बेटी के पिताने की खुदकुशी दिले के विकास पुरी में सरयाम बुजूर्ग के हत्या घर के करीब मारी गोली हर्याना के फत्याबाद में कपड़े में लिफ्टी मिली 40 साल के शक्स की लाश पुल्स गोली तेजधार हत्यार से की गई हत्या अत्रों में कुले सव अदमाशों के बीच मुनभेर सीरियल किलर राहुल को लगी गोली मुरानपूर में बेटे ने ली मा की जान लाश को फेकते वक्त लोगों ने फकरा फिर उसाबाद में संपत्य के विवाद में एक यूवक ने की नाना की हत्या घर में चल रही शादी की तयारिया पश्यम मंगाल के मुश्यदाबाद में बस के अंदर से मिली कंड़क्टर की लाश परिजनों ने लगाया हत्याकारू बटना में फरजी सीवी आई अफ सर्बन का ठगी करने वाला गिरफतार मंद्र प्रदेश को रहने वाला है हैधर अली बिहार के बेकु सराहे में 410 पेटी अवैश शराब बरामत पश्यम मंगा से समस्तिपूर ले जाए जा रही थी नश्यकी खेब और प्रकन के विकास नगर में पेडों के अवैश कटाई का बंडा पोड एका रूपी करफतार शेपर केस दर्ज जोजिला दर्रे के पास फिर बर्फ बारी श्रीनगर ले हाईवे पल अगतार दो दिनों से ठप है काड़ियों के आवाज आई असम के सोनेपूर में बात के हमले में दो लोग घायल वन विबाग के टीम कर रही है तलाश वाक्सीन आने की खबर से लुड़के सोने चान्दी के दाम दो दिनों में सोना बारा सो रुपए कम होकर पचास सजार के नीचे पहुंचा निसमबर से 24 गंटे और सातो दिन उपलब्द रहेगी आटी जीयस सुविधा साल के 300 पैसें दिन कभी भी पैसो का लेंदेन कर सकेंगे ग्राहत इलेक्ट्रिक वीकल चार्ज करना होगा असान 69 पिट्रोल पंपों पर चार्जिंग क्योस्क लगाने की तयारी आजिकर सत्ता हस्तान तरण के लिए तयार है डोनल्ड ट्राम कहा जारी रहेगी नतीजों के विरोध में कानूनी लड़ाई दिनिया में 5 करोर 95 लाग के पार पहुची कोरोना मरीजों के संख्या अब तक 14 लाग से जादा की हो चुकी है मौत अमरेका में 1 करोर 27 लाग के पार पहुची कोरोना मरीजों के तादा अब तक 2,63 लाग से जादा की हो चुकी है मौत कोरोना की बटबी रफटार में रूस को किया बेहाल 24 गिंटे में रिकॉर्ट 25 लाग से जादा मरीज 21 लाग 14 लाग के पार पहुचा को नाक रख़ए संक्रमित श्रक्स के संपर्क में आने के बाद लिया फैसला फ्रांस के पूर्ब राशपती निकुलास सरकोजी के खलाब रचरचार मामने में शुरू की सुनवाई दोशी पाए जाने पर हो सकती है दस साल की सिज़ा इटली के राज़ानी रोम में क्रिस्मस की वज़े से खोले गए बाजार सोचल डिस्टंसिंग का फालन करवाने के लिए पुलिस की तैना दिये चीन के शंगाय ऐपोर्ट पर बड़े पैमाने पर कुरोना टेस्टिंग की शुरुआत साथ कर्मचारियों और परिजनों के संक्रमित होने के बाद उठाय गया कदब ये काबू ए कोरोना महामारी को काबू में करने के लिए वेस्ट बैंक में दो हफतों का लॉकडाउन सुबसाद बज़े से शाम छे बज़े तक लागू रहेगा कर्प्यू नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले